हेलो एवरीवन, सो मैं हूं Bhavna Batla from the Wheel Of Fortune 369 से आप सभी की TAROT CARD READER। और आज हम चेकआउट करने वाले हैं कि पाइसेस यानी मीन राशि वालों के लिए 2024 कैसा रहने वाला है, क्या नए सरप्राइजेस, क्या नई ब्लेसिंग्स उनका वेट कर रही हैं, क्या ऐसा है जो उन्हें करना चाहिए, क्या ऐसा है जो उन्हें नहीं करना चाहिए, क्या ऐसा करना चाहिए जिससे ये नया साल उनके लिए और प्रॉस्परस और हैप्पीनेस लेकर आए। सो वो सब कुछ आज हम इस रीडिंग में देखेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूँ। अगर ये रीडिंग्स आपके साथ रेजोनेट करती हैं तो इन रीडिंग्स को लाइक भी जरूर करना है। 2024 की जैसे कि हम बात कर रहे हैं तो 2024 का टोटल बैठता है एट। एट नंबर होता है सैटर्न यानी शनि का। शनि आपकी लाइफ में स्टेबिलिटी लेकर आता है और एट नंबर इन्फिनिटी का भी सिंबल होता है, यानी आप लोगों की लाइफ में इनफाइनाइट ब्लेसिंग्स, इनफाइनाइट हैप्पीनेस कहीं ना कहीं आपका वेट कर रही है इस नए साल में। तो देखते हैं कि मीन राशि यानी पाइसेस राशि वालों के लिए ये नया साल क्या लेकर आ रहा है, financially, health wise, relationship wise, career wise कैसा रहेगा ये नया साल आप लोगों के लिए। चलिए तो फिर अब इस कार्ड को पिक करते हैं और देखते हैं आपके लिए क्या निकल कर आता है फाइनेंशियली। सो प्लीज डिवाइन बताएं फाइनेंशियली कैसा रहेगा मेरे व्यूअर्स के लिए, पाइसेस के लिए ये नया साल। तो सबसे पहले यहाँ पर है फिफ्थ चक्र आर्कएंजल गैब्रियल और साथ ही साथ यहाँ पर एनर्जी उठकर आई है फर्स्ट चक्र आर्कएंजल माइकल की। फाइनेंशियली अगर इस एनर्जी को देखा जाए तो मुझे गुड फ्लो ऑफ मनी यहाँ पर तो नजर आ रहा है डेफिनेटली, यानी पैसे का इनफ्लो तो बढ़ता हुआ दिखेगा। रेनोवेशन हो सकती है आपके घर में, ठीक है, और रेनोवेशन या कुछ हैवी एक्सपेंडिचर ऑफ कोर्स हो सकता है। हो सकता है आप कोई नई व्हीकल खरीदो, कार और एनीथिंग, कोई नई व्हीकल हो सकता है कि आप खरीदो। लग्जरी डेफिनेटली आप अट्रैक्ट करोगे और साथ ही साथ यहाँ पर कुछ एडिशनल सोर्स ऑफ इनकम भी स्टार्ट हो सकती है, यानी अगर आप कहीं सोर्स से Uh, मतलब कोई आप बिजनेस कर रहे हो तो हो सकता है आप कोई सेकंड बिजनेस स्टार्ट करो या कहीं से एडिशनल इनकम भी आपको जनरेट होनी शुरू हो सकती है इस नए साल में। फाइनेंशियली हर तरफ से पैसा आता हुआ मैं देख रही हूँ। अगर कहीं पैसा स्टक्ड है तो वो भी आपको नियर बाय अप्रैल मिलने के चांसेस यहाँ पर हैं। आपके रिलेटिव्स या फिर आपके सिबलिंग्स या फिर कोई ऐसे लोग आपसे पैसों की हेल्प या डिमांड कर सकते हैं और आप डेफिनेटली उनकी हेल्प भी कर पाओगे। तो इस नए साल में फाइनेंशियली और मनी वाइज तो चीज़ें ऐसी नजर आ रही हैं जहां पर गुड इनफ्लो है, वेल्थ है। रिलेशनशिप वाइज अगर देखा जाए तो यहाँ पर एनर्जी आ रही है सन की और सेकंड कार्ड यहाँ पर है सिक्स चक्र आर्कएंजल मेटाट्रॉन का, यानी मे बी हो सकता है कि आपको कोई तो प्रपोज कर सकता है, ठीक है, समवन। अगर आप सिंगल हो तो स्पेसिफिकली uh, आप सिंगल हो और अगर आप फीमेल हो तो देयर इज अ चांस कि आपका कोई बेस्ट फ्रेंड आपको प्रपोज कर सकता है इस नए साल में, ठीक है। एंड मैं यहाँ पर आपको यही कहना चाहूंगी कि आप अपने पास्ट को बीच में मत आने दो। अगर आप जितना अपने पास्ट को बीच में आने दोगे uh, उतना चीज़ें खराब होंगी। तो अपने पास्ट को कहीं ना कहीं भुलाने की कोशिश करो, अपने पास्ट को कि जो भी रिग्रेट्स आपके अंदर है ना पास्ट को लेकर या पास्ट के अगर कोई ग्रजेस हैं तो उनको कहीं ना कहीं अपने आप से दूर करो, खत्म करो इस नए साल के शुरू होने से पहले, ताकि आप इस नए साल की शुरुआत एक ओपन माइंडसेट के साथ कर सको। नए लव की, नए लव की एंट्री में यहाँ पर आपके रिलेशनशिप में के सेक्टर में देख रही हूँ। अगर किसी के लिए आपके दिल में फीलिंग है तो बिल्कुल शाइनेस आपको नहीं लानी है और अपने आप को फुल्ली एक्सप्रेस करना है अपने उस अपने उस पर्सन के सामने, और बिल्कुल उस पर्सन से आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलने के भी चांसेस यहाँ पर हैं। अगर आप मैरिड हो तो डेफिनेटली ये साल आपके लिए, मैरिड वालों के लिए ये साल बहुत ज़्यादा रोमांटिक जाने वाला है। आपके पार्टनर की तरफ से आपको अप्रिसिएशन, पैम्परिंग मिलने के चांसेस हैं, न्यू गिफ्ट्स मिलने के चांसेस हैं। एंड uh, या मतलब काफ़ी अच्छा टाइम आप अपने पार्टनर के साथ ऑन रिलेशनशिप वाइज स्पेंड करोगे। अगर आप फीमेल हो तो आप हो सकता है पॉसिबल कि आपके अपने हस्बैंड, और अगर आप फीमेल हो और मैरिड हो तो हस्बैंड की फैमिली से आपके कुछ नोक झोंक हो सकती है, तो उस नोक झोंक से, उस मतलब पिटी फाइट से कहीं ना कहीं आपको बचना है, ओके, क्योंकि वो आपके लिए बिल्कुल भी हेल्दी नहीं रहेगी, that will not be healthy. So better है कि आप उसे बिल्कुल लाइक uh, या तो अपने अपने हस्बैंड से आप डिस्कस करो, बल बेसिकली उन पिटी फाइट से, उन छोटी फाइट से जिनका कोई रिजल्ट्स नहीं है, जिनका कोई मतलब नहीं है, ऐसी फाइट से कहीं ना कहीं आपको बचने की ज़रूरत है in relationship matter, okay. And या क्योंकि आपके फ्रेंड के मतलब आपके फैमिली में आपके रिलेटिव से भी आपकी फाइट हो सकती है, कितनी किन्हीं लोगों को मे भी आपकी बातें भी बुरी लग सकती हैं, तो yes that energy I can see here. चलिए करियर वाइज देखते हैं कि करियर वाइज चीजें कैसी रहेंगी। So career wise, okay, man holding a heart and second we have the patience. अगर आप किसी इंटरव्यू कॉल का वेट कर रहे हो किसी कंपनी में तो डेफिनेटली आपको इंटरव्यू कॉल्स तो डेफिनेटली आएंगे, आप उन इंटरव्यू को मतलब क्रैक भी कर पाओगे। साथ ही साथ आपको अगर किसी एग्जाम्स के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो तो वहां पर भी आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। ट्रैवलिंग भी मैं यहाँ पर देख रही हूँ करियर वाइज, या कोई प्रोफेशनल ट्रैवल भी आप कर सकते हो इस नए साल में। आप अपने बिजनेस को एक्सपैंड कर सकते हो फॉरेन में। सो येस, अगर आपकी ऐसी कोई प्लानिंग भी है तो आप अपने बिजनेस को फॉरेन में एक्सपैंड भी कर सकते हो। करियर वाइज चीजें बहुत बेटर होती हुई दिखेंगी। पार्टनरशिप में अगर आप किसी भी तरीके का काम करोगे तो आपके लिए बहुत सक्सेसफुल वहां पर रहेगा। कोई नया वेंचर, कोई नया बिजनेस भी आप स्टार्ट कर सकते हो, या कोई सेकेंड बिजनेस भी आप स्टार्ट कर सकते हो। सो या ठीक है, this is for career. Let us check out for health now. Health wise कैसी रहेंगी चीजें पाइसेस के लिए? सो प्लीज डिवाइन बताएं हेल्थ वाइज चीजें कैसी हैं पाइसेस के लिए। तो पाइसेस फॉर यू सबसे पहले है अप्रिसिएशन एंड सेकेंड एनर्जी यहाँ पर मैं देख रही हूँ ब्लॉसमिंग अबंडेंस। वैसे तो जनरली हेल्थ में सब कुछ सही है, लेकिन लंग रिलेटेड इश्यूज या वायरल होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं इस नए साल में, तो अपने आप को इस वायरल इन्फेक्शन से या रंग लंग्स रिलेटेड इश्यूज से कहीं ना कहीं बचा के रखें। कुछ एजड लोगों के लिए health issues related to heart भी हो सकते हैं, तो उन चीजों से भी कहीं ना कहीं आपको बच कर रहना है।
अगर बच्चे हो, चिल्ड्रंस में कहीं ना कहीं माइग्रेन के इश्यूज भी हो सकते हैं, ठीक है, because I can see that energy. So उस चीज़ से भी आपको बचना है, आपको स्ट्रेस लेने से बचना है। आउटिंग्स पर जितना जा सको, हॉलीडेज पर जा सको, गो अहेड, क्योंकि उससे आप बिल्कुल स्ट्रेसलेस फील करोगे। ज़्यादा टाइम आपको अपने नेचर में स्पेंड करना है, पार्क में जाओ, मॉर्निंग में उठकर ब्रीदिंग एक्सरसाइज करो, योगा करो, पार्क में जाओ, ग्रीनरी में रहो, नेचर में जितना आप अपना टाइम स्पेंड करोगे उतना आपके लिए हेल्थ वाइज चीज़ें बेहतर होती हुई नजर आएंगी। एंड हेल्थ वाइज चीज़ें काफ़ी अबंडेंट है, यानी अगर किसी तरीके के हेल्थ इश्यूज से आप लास्ट ईयर डील कर रहे थे तो अब मैं यहाँ पर ये देख पा रही हूँ कि वो सब हेल्थ इश्यूज धीरे धीरे खत्म होंगे और आप अपनी हेल्थ पर फोकस भी करोगे। कुछ लोगों के लिए मैं फिटनेस की तरफ uh, उनका पैशन भी देख रही हूँ, यानी आप जिम, फिजिकल एक्सरसाइज की तरफ बहुत ज़्यादा पैशनेट रहोगे इस नए साल में एंड डेफिनेटली आपको उसके भी गुड रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। आपको फिजिक, आपको फिटनेस पर कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा वर्क करने वाले हो उस नए साल में। हेल्दी डाइटिंग भी मैं काफ़ी लोगों के लिए यहाँ पर देख रही हूँ, विच इज़ वेरी गुड। चलिए अब देखते हैं कि आपके लिए क्या गाइडेंस निकल कर आती है पाइसेस। सो प्लीज डिवाइन बताएं क्या गाइडेंस है इस नए साल में पाइसेस के लिए। एक्सपेक्ट अ पावरफुल चेंज, यानी किसी तरीके के बहुत बड़ा बदलाव आप नोटिस करने वाले हो इस नए साल में, और ये बदलाव बहुत ही अचानक, बहुत आ, मतलब ऑल ऑफ सडन कहीं ना कहीं ये चेंज आपकी लाइफ में आएगा and you will feel very happy. आपने जो कुछ भी लास्ट ईयर, यानी जितना हार्डवर्क आपने लास्ट ईयर करा है ना, ये ईयर आपको उन सबका आउटकम देगा, ये ईयर आपको उन सबका रिजल्ट देगा इन अ पॉजिटिव नोट। यानी आपने जितना हार्डवर्क करा है इस साल आप उसका हार्डवर्क, अपने हार्डवर्क का रिजल्ट लेने के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि हर तरफ से मतलब अबंडेंस और प्रॉस्पेरिटी आते हुए मैं देख रही हूँ, बहुत सारी गुड न्यूज़ यहाँ पर आते हुए दिख रही हूँ। आपका हार्डवर्क अब पे ऑफ होगा। अगर आपने चाहे ये फाइनेंशियली हार्डवर्क करा है, मेहनत करी है, तो हाइक भी हो सकता है आपकी सैलरी में, आपको मतलब प्रमोशंस मिल सकते हैं। और अगर आपने रिलेशनशिप्स में अपने टाइम बहुत ज़्यादा स्पेंड करा है तो आपको रिलेशनशिप वाइज भी बहुत अपने पार्टनर से प्यार, केयर, सपोर्ट मिलने के भी चांसेस हैं। तो बेसिकली व्हाट आई सी कि आपका हार्डवर्क इस नए साल में पे ऑफ होगा, ठीक है, और आपको अच्छे आउटकम्स भी मिलेंगे। अब इस नए साल को बेहतर बनाने के लिए जो मैं यहाँ पर एनर्जी देख पा रही हूँ, तो आपको ज़रूरत है ये कैरनलाइन का ब्रेसलेट पहनने का, या तो आप इस कैरनलाइन के ब्रेसलेट को अपने लेफ्ट हैंड में वेयर कर सकते हो और ये बहुत ही बेहतर तरीके से आपकी हेल्प करेगा, ये आपके कॉन्फिडेंस को डेवलप करेगा, आपके अंदर ग्राउंडिंग लेकर आएगा, आपको स्ट्रेसलेस रखेगा, आपका फोकस, आपका कंसंट्रेशन ये इंक्रीज करेगा और साथ ही साथ आपको जो भी इश्यूज यानी वायरल जैसे इश्यूज या किसी भी तरीके के हेल्थ इश्यूज आपको अगर आ, होने के चांसेस हैं इस नए साल में, तो वो भी कहीं ना कहीं इस ब्रेसलेट को वेयर करने से दूर होंगे। तो डेफिनेटली इस नए साल को और ज़्यादा प्रॉस्परस और हैप्पी बनाने के लिए आप ये कैरनलाइन का ब्रेसलेट पहन सकते हो पाइसेस, ठीक है, विच इज़ वेरी गुड और ये आपके लिए बहुत अच्छे से वर्क करेगा।
<clears throat> And it will also help you in decision making, यानी आपके डिसीजन मेकिंग पावर को भी ये और ज़्यादा स्ट्रांग बनाता है। Okay, so yeah this is the reading for Pisces. अगर आपके साथ पाइसेस ये रीडिंग रेजोनेट हुई, आपको पसंद आई तो ज़रूर लाइक करें। और अगर आपकी कोई विश है तो आप वो भी जो आप मैनिफेस्ट करना चाहते हो 2024 में, ऐसी अगर आपकी कोई विश है ना तो आप वो भी मुझे कमेंट्स में नीचे लिखकर ज़रूर बताएं। यू विल सी कि आप यस नेक्स्ट ईयर में आप उसे अचीव भी कर पाओगे। तो जो आप मैनिफेस्ट करते हो ना 2024 के लिए, वो ज़रूर मुझे नीचे कमेंट्स में बताओ। This is all for today. Thank you so much Pisces, bye bye and do take care.